हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग ठीक होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाला हूँ मैं एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसका नाम आपके सामने आ चुका है, इलेक्ट्रॉनिक मार्ट इंडिया लिमिटेड। इस कंपनी की बात करूँ तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त ये कंपनी हमें देखने को मिलती है। मैंने कई बार आपको बताया है, हंड्रेड रुपीज़ से भी नीचे का जब भी शेयर चलता था तब मैंने आपको कई बार वीडियोस बना के बताया है। अगर आप लोगों को यकीन नहीं है तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। चलिए दोस्तों थोड़ी सी इस कंपनी के बारे में बात कर लेता हूँ। मैंने दोस्तों आपको बताया था कि मैंने B T S C trade लिया था, उसमें मैंने इसी कंपनी को लिया था। यानी कि मैं बोलूँ अगर मैं आपसे कि मैंने इस कंपनी को देखा था दोस्तों, वो अपनी मुहूर्त ट्रेडिंग के अंदर ही मैंने यही शेयर को लिया था। इस बात करूँ तो आप देख सकते हैं इसने एक दिन में इस कंपनी ने, यानी कि अगर मैं आज की बात करूँ तो आप देखिए दस परसेंट के करीब करीब इसने प्रॉफिट्स बना के दिए हैं आपको, जो कि एक बहुत ही अच्छे प्रॉफिट्स होते हैं। एफडी की मैं बात करूँ तो दोस्तों एफडी में क्या मिलता है, सात परसेंट, जो बहुत ही ज़्यादा रिस्की बैंक्स होते हैं, मतलब जैसे कि आप जानते हैं बहुत ही ज़्यादा वैसे वाले जो बैंक होते हैं उनके अंदर सेवन परसेंट मिलता है, वो भी एक साल में। और इस कंपनी में आपको देखिए एक दिन में मिल रहा है। बात कर लेता हूँ थोड़ा सा और पाँच दिन की, तो आप देख सकते हैं पाँच दिन में चौदह परसेंट के प्रॉफिट है। एक महीने की बात करूँ तो तीस परसेंट के प्रॉफिट है। छः महीने की बात करूँ तो इस कंपनी में देखिए दो सौ मतलब एक सौ नब्बे करीब करीब दो सौ परसेंट के प्रॉफिट बना के दिए छः महीने में। मैंने आपको बताया कई बार इस कंपनी को बताइए, अगर आपको यकीन ना हो तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो इस वीडियो को। चलिए दोस्तों मैं आपके सामने देखिए बहुत अच्छी बात करने वाला हूँ इस कंपनी के बारे में। देखिए दोस्तों है क्या, इस कंपनी के रिजल्ट्स की अगर मैं बात करूँ तो वो भी देखिए बहुत मतलब अगर मैं आपको बताऊँ अच्छे हैं। अगर आप नॉर्मली आप देखेंगे तो आप कहेंगे यार रिजल्ट्स तो इसके अच्छे नहीं है, लेकिन जिस तरीके से कंपनी को हमें देखना होता है, जिस तरह से उसके रिजल्ट्स को हमें देखना होता है, फ्यूचर भी देखना होता है, हमें कंपनी का किस तरह से काम कर रही है, वो सारी चीज़ें हम देखते हुए ही चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए थोड़ा सा आगे चल लेता हूँ और आपसे बात कर लेता हूँ इस कंपनी के बारे में। सबसे पहले देखिए कंपनी के एसेंशियल्स की तरफ आ जाते हैं। कंपनी के मार्केट कैप की बात करूँ तो आप देख सकते हैं कंपनी का मार्केट कैप जो है आपके सामने है सात हज़ार नौ सौ इक्यासी का इसका मार्केट कैप चल रहा है। ठीक है, नंबर ऑफ शेयर्स की बात करूँ थर्टी एट करोड़ जो है इसके नंबर ऑफ शेयर्स है। पी की बात करूँ आपके सामने देखिए सेवन का पी है। फेस वैल्यू की बात करूँ, अब देखिए दोस्तों फेस वैल्यू आप देखिए इस कंपनी की वो कितनी टेन की है, यानी कि आने वाले टाइम में हमें स्प्लिट भी मिल सकता है। और स्प्लिट दोस्तों हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट मतलब पहुंचाता है, आप समझ सकते हैं लॉन्ग टर्म में कितना अच्छा आपको प्रॉफिट पहुंचाएगा। लॉन्ग टर्म में आपके शेयर्स बहुत सारे हो जाएंगे, जितना शेयर आपके ज़्यादा होंगे तो आप समझ सकते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होंगे। मैं एक बात करूं, मान लीजिए दोस्तों ये शेयर जैसे कि डबल हो चुका है, मान सकते हैं हमने हंड्रेड रुपीज़ का ये शेयर लिया था, अभी टू हंड्रेड रुपीज़ का ये शेयर हो चुका है, यानी कि हमें हंड्रेड एक्स का जो है प्रॉफिट हो चुका है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट का हमें प्रॉफिट हो चुका है। अब दोस्तों होता क्या है, जब ये औरों के लिए कंपनी के शेयर मान लीजिए आज ही इस कंपनी ने दस परसेंट ही कंपनी भागी है, ठीक है, तो हुआ क्या होगा, जिन लोगों ने अभी लिया हुआ ये उन लोगों के लिए दस परसेंट भागी है, लेकिन मेरे लिए ये कंपनी अगर मेरे पास ये शेयर अगर मतलब पहले का नाइन्टी नाइन मेरी हंड्रेड की अगर बाइंग लेवल है तो अभी दो सौ का हो चुका है, तो ये भाग रहा है जो है ये दस परसेंट भाग रहा है, तो मेरे लिए ट्वेंटी परसेंट भागता है। तो ये होता है हमें फ़ायदा कि अगर हमारे पास शेयर पुराना होता है तो, मतलब प्राइजेस की बात कर रहा हूँ मैं, परसेंटेज में उतना ही रहेगा लेकिन प्राइजेस में मेरे को उतना फ़ायदा होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज मैं बात कर लेता हूँ थोड़ा सा और आगे की तरफ इस कंपनी के बारे में चलते थोड़ा सा फाइनेंशियल्स देख लेते हैं।
क्वार्टरली फाइनेंशियल्स की बात करूँ, अब आप देखिए दोस्तों होने क्या वाला है, क्वार्टरली फाइनेंशियल्स देख लेते हैं इस कंपनी के, और आप देखिए ज़रा समझिए, इस जगह पे आपको देखिए समझने की ज़रूरत है। ये देखिए लास्ट क्वार्टर में इस कंपनी के देखिए सोलह, ये जो था सोलह सौ के इसके प्रॉफिट्स थे, ठीक है। इस क्वार्टर की अगर बात करूँ तो देखिए डिप है, डाउन है, आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे इसकी सेल्स है, सॉरी माफ़ कीजिएगा मैंने प्रॉफिट बोल दिया शायद। अब देखिए एक्सपेंसेस की बात करें तो देखिए उस तरह से एक्सपेंसेस को भी कम करा है इस कंपनी ने, ठीक है। अब मैं थोड़ी सी बात करता हूँ आपसे, देखिए क्वार्टरली जरा नीचे आते हैं नेट प्रॉफिट पे, ये है नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट अगर बात करूँ पिछले नेट प्रॉफिट था इसका पिछले क्वार्टर का सिक्सटी, वहाँ अब देखिए कितना हो चुका है थर्टी सेवन, जो कि डाउन है। इस बात में तो कोई शक नहीं है दोस्तों, हर कोई देख के बता देगा कि ये जो प्रॉफिट्स है इसके पिछले क्वार्टर से डाउन है, ठीक है। अब देखिए ज़रा मैं बात करता हूँ आपसे, ये देखिए ये रहे इसका प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, ये है ईयरली वाला, हर साल वाला, ठीक है। अब देखिए बात कर लेते हैं, देखिए दो हज़ार इक्कीस का तो छोड़ दीजिए हम बाईस, ठीक है, बाई हम तेईस और अब की बात करते हैं, ठीक है। अब देखिए मैं आपसे बात करता हूँ, देखिए यहाँ पे अब सेल्स की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं इस कंपनी ने देखिए सेल्स करी है इतनी और ये इतनी, यानी कि सेल्स हम कहें पिछले साल से और इस साल में तो देखिए सेल्स बढ़त हुई है, ठीक है। अभी सेल्स कौन सी है, अभी दूसरा क्वार्टर चल रहा है, हम जैसा कि हम जानते हैं सेकंड क्वार्टर है, अभी हमारे क्वार्टर और भी आने बाकी हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा नीचे की तरफ में आते हैं हम, और नीचे की तरफ में आते हैं, यहाँ पे देखिए हमारा नेट प्रॉफिट। अब देखिए नेट प्रॉफिट में देखिए कमाल क्या हुआ है, कमाल ये हुआ है कि पिछली बार देखिए पिछले साल इस कंपनी ने 123 के प्रॉफिट्स बना के दिए थे, जो कि अब हो चुके हैं 156, यानी कि सिर्फ दो क्वार्टर में कंपनी के प्रॉफिट जो है पिछली बार से भी ज़्यादा आ चुके हैं, देख रहे हैं आप। तो ये चीज़ हमें देखने को होती है, कंपनी का शेयर इसीलिए भाग रहा है। हम ईपीएस में भी देखिए इस चीज़ को देख सकते हैं, पहले इसका ईपीएस देखिए कितना था, 3.19 का था, और अब देख सकते हैं 4.05% का हो, फाइव का हो चुका है, ठीक है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, हमें इसका ईपीएस भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब दोस्तों बात करूँ मैं इस कंपनी की, तो कंपनी में दोस्तों होने क्या वाला है, इस बार के जो रिजल्ट्स है ना इस कंपनी के बहुत ही ज़बरदस्त आने वाले हैं। वो कैसे आने वाले हैं क्योंकि मैं बता रहा हूँ, जैसे कि आप जानते हैं दिवाली में जो है सेल्स वगैरह चलती रहती है, हर कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो भी खरीदता है वो दिवाली का ही वेट करता रहता है, तो इसीलिए हमें दिवाली पे भी देखने को मिलता है कि बहुत सारी स्कीम्स वगैरह हमें सेल्स वगैरह चलती हुई देखने को मिलती है। थोड़ा सा नीचे की तरफ में आते हैं, अब दोस्तों थोड़ा बात कर लेते हैं यहाँ से शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो अब देखिए आप शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करूँ आपके सामने, देखिए शेयर ये 77% थे जो कि इनको स्टेक नीचे करना था, 55% से नीचे करना था, जो कि ये कर चुके हैं। इनके पास 72% है प्रमोटर्स के पास में। एफआईआई की बात करूँ तो दोस्तों देखिए एफआईआई ने भी माल खरीदा है इस क्वार्टर में, ठीक है। पिछली बार सबकी बात देखिए अपनी बढ़त बनाई है, और देख लीजिए डीआईआई ने भी बढ़त बनाई है। दोस्तों होता क्या है, पब्लिक को देखिए आप, पब्लिक पहले कितनी थी इस शेयर के अंदर, 9% के करीब थी, ठीक है। और पब्लिक को आप देखिए यहाँ से देखते हैं हम, ज़्यादा नहीं, हम लोग यहाँ से 7% थी पब्लिक, और पब्लिक को देखिए, ठीक है।
दोस्तों एफ I I और डी I I main जो ये लोग होते हैं ना, इन लोगों के पास बहुत तगड़ी इन्फॉर्मेशन होती है, हर कोई कहता है कि बहुत तगड़ी इन्फॉर्मेशन है, तो लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन तो हमारे पास भी रहती है, इसीलिए हम लोग देख रहे हैं दोस्तों इन्होंने भी इसके अंदर बाइंग करी है, जो एक अच्छा लेवल हमें देखने को मिलता है, मतलब इन लोगों ने जो भी बाइंग करी है बहुत अच्छे लेवल पे। और दोस्तों आने वाले प्रॉफिट जो हैं इस कंपनी के और बढ़ने वाले हैं, मैं आपको बता सकता हूँ कि मुझे इस कंपनी का जो है पोटेंशियल दिख रहा है। थोड़ा सा बात कर लेते हैं देखिए कंपनी के रिजर्व्स की। कंपनी की बैलेंस शीट पर आ चुकी है, कंपनी के रिजर्व्स देखिए, कंपनी अपने रिजर्व्स को बढ़ा रही है, ठीक है। बात करें दोस्तों बोरोइंग्स की, तो आप देख सकते हैं पिछली बार से इस बार कंपनी ने अपनी बोरोइंग्स को कम किया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अपना उधार कंपनी चुका रही है, अपने इसको बढ़ा रही है रिजर्व्स को। तो आप सोच सकते हैं दोस्तों रिजर्व्स बढ़ाने का मतलब ये है कि आने वाले टाइम में कंपनी हमको जितना ज़्यादा रिजर्व्स होगा कंपनी के पास बोनस, मतलब हमको स्प्लिट वगैरह बोनस वगैरह सब कुछ दे सकती है। चलिए दोस्तों आज की वीडियो को समाप्त करता हूँ, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।